poco के F6 डिवाइस के लिए यहाँ पे yaap का एक लेटेस्ट अपडेट आ चुका है, जिससे वन डे पहले मैंने डाला है और यहाँ पे क्या कुछ चीज़ें देखने को मिलती है वो सारी जानकारी देने वाला हूँ, क्योंकि इस रोम का रिव्यू मैं फर्स्ट टाइम कर रहा हूँ अपने चैनल पे। तो सब कुछ डिटेल्स में देखेंगे और साथ साथ installation गाइड भी मैं आपको बताऊँगा, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा बहुत डिफरेंट चीज़ें देखने को मिलती है। तो चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं और चेकआउट करते हैं। वीडियो अच्छा लगता है तो यार प्लीज़ लाइक करके शेयर किया करो, क्योंकि आपका सपोर्ट ही हमें मोटिवेट करता है इसी तरह के रोम्स को टेस्ट करके आप तक रिव्यू लेके आने के लिए। तो प्लीज़ लाइक और शेयर कर दिया करो। यहाँ पे आपका है जो फिंगरप्रिंट काफ़ी अच्छे तरीके से काम करता है, आपको कोई दिक्कत नहीं आती है। स्मूथनेस भी काफ़ी अच्छा खासा आपको देखने को मिलता है, लेकिन जैसे कि पिक्सल लॉन्चर के साथ जो स्मूथनेस फील होता है ना, वो यहाँ पे नहीं होता, क्योंकि यहाँ पे डिफरेंट लॉन्चर दिया गया, लेकिन हाँ स्मूथनेस है। ऐसा नहीं है कि भाई लॉन्चर चेंज है तो आपको स्मूथनेस फील नहीं होता। और ये इसके डिफॉल्ट लॉन्चर के सारे कस्टमाइजेशन सेटिंग्स वगैरह जहाँ पे आप चीज़ें देख सकते हो और अपने हिसाब से जो भी रखना है उसे ऑन एंड ऑफ कर सकते हो। यहाँ पे गूगल का डायलर दिया गया है और हाँ डिफॉल्ट कैमरा यहाँ पे भाई आपको डिफॉल्ट वाला नहीं मिलता, नॉर्मल कैमरा दिया गया है, तो आपको अलग से जीकेम वगैरह डालना पड़ेगा या फिर आप रूट करके भाई डालना चाहते हो बाकी चीज़ें तो कर सकते हो, बट डिफॉल्ट जो कैमरा है उससे आप हैप्पी तो नहीं रहने वाला है, क्योंकि पर्सनली मैं भी इसे यूज नहीं करने वाला। तो यहाँ पे मैंने जीकेम डाल रखा है, आप भी जीकेम डाल के बेनिफिट ले सकते हो। बाकी सेटिंग का लुक काफ़ी ज़्यादा सही है और स्मूथनेस काफ़ी अच्छा आपको यहाँ पे फील होता है। अबाउट की ओर आते हैं तो आपको देखने को मिल जाता है जो कि आपका एंड्रॉयड फिफ्टीन फाइव अप्रैल का सिक्योरिटी पैच है। यहाँ पे कर्नल आप देख सकते हो चेंज करा हुआ है और ये हमारा बिल्ड डेट वगैरह और यहाँ पे आपको चेंज लॉग वगैरह देखने को मिलता है। बैक की ओर आते हैं तो आपको देखने को मिलता है सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी, जहाँ पे फेस अनलॉक नहीं दिया गया जैसे कि लीनेज में नहीं होता, सिर्फ और सिर्फ फिंगरप्रिंट ही आपको यहाँ पे मिलता है। बाकी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है प्राइवेट स्पेस, नीचे आने के बाद आपको मिलता है सो पैनिक ऑप्शंस वगैरह है, यहाँ पे पैनिक के सेटिंग्स वगैरह है, डिवाइस आपका एनक्रिप्टेड देखने को मिल जाता है और बाकी वही बेसिक से ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिलते हैं। सेटिंग के अंदर आते हैं, यानी जो कि हमारा सिस्टम सेटिंग है, यहाँ पे आपको जेस्चर्स के बेसिक से ऑप्शन मिलते हैं थोड़े डिफरेंट स्टाइल में, जहाँ पे प्लेबैक कंट्रोल है, रिंगिंग है, वन हैंडेड है, लेफ्ट टू चेक है, ऑलवेज ऑन फिंगरप्रिंट है, स्क्रीनशॉट का ऑप्शन है, पावर मेनू का बटन आपको देखने को मिल जाता है और यहाँ पे नेविगेशन बटन दिया गया है, जहाँ पे सर्कल टू सर्च भी दिया गया है और ये आपका प्रॉपर काम करता है, तो इसमें आपको दिक्कत नहीं आती, तो आप इसका भी बेनिफिट ले सकते हो। स्टेटस बार के अंदर आपको network traffic, double tap to sleep का ऑप्शन मिल जाता है, जो कि आपका प्रॉपर वर्किंग रहता है। साथ साथ लोकेशन एक्शन इंडक्टर वगैरह है, camera microphone left and right करने का ऑप्शन है, बैटरी के थोड़े स्टाइल दिए गए हैं और बाकी यहाँ पे परसेंटेज वगैरह भी आपको मिल जाता है। क्विक सेटिंग के अंदर आपको brightness slider, estimate battery, Q S customization, media player, automatic on wifi और ब्लूटूथ, और यहाँ पे माइक्रो जी का एक ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है जो कि आपका है जो गेमिंग से रिलेटेड है। और यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा सेटिंग्स वगैरह भी दिए गए हैं जो कि आप कर सकते हो, जैसे कि पावर सेविंग मोड है, ब्लूटूथ है, स्क्रीनशॉट वगैरह का ऑप्शन है, नाइट लाइट वगैरह और कलर वगैरह के ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलते हैं। मिसलेनियस के अंदर यहाँ पे एडवांस रिबूट का ऑप्शन है और बैकअप का भी ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है।
साथ साथ यहाँ पे डायग्नोसिस भी ऐड हुआ है, जो कि आज के टाइम पे सभी एंड्रॉयड 15 में ऐड हो रहा है। और रीसेट, तो काफ़ी कस्टमाइजेशन आपको मिल जाता है सिस्टम के अंदर ही। बैटरी के अंदर आपको मिलता है बैटरी मैनेजर इन्फॉर्मेशन और ये प्रोफाइल, लेकिन इसका मैंने यूज नहीं किया। नॉर्मल टेस्टिंग पे जो रिजल्ट आया ना उससे मैं काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस्ड हूँ, तो इसकी ज़रूरत ही नहीं पड़ी मुझे ऑन करने की। लेकिन ये जो फास्ट चार्जिंग है ना, मैं भी एक दिन के बाद ठीक हो जाए, लेकिन ये बार बार ऑन करने ही ऑफ हो जाता है। तो कुछ रोम में मैंने ऐसा देखा था कि फर्स्ट डे थोड़ा सा दिक्कत करता है और एक दो दिन के बाद ये ठीक हो जाता है। तो अभी जब तक मैंने इसे यूज किया ना, ये तो ठीक हुआ नहीं, बट आप डालोगे तो देख लेना ये जो फास्ट चार्जिंग है ऑन करने के बाद ऑटो ऑफ हो रहा है या फिर आपका ऑन रह रहा है, क्योंकि मेरे साथ ये दिक्कत आई है। और ऐसे भी नॉर्मल चार्जिंग स्पीड काफ़ी सही है, तो इसकी ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। साथ ही साथ बैक आते हैं तो आपको मिल जाता है वॉलपेपर एंड स्टाइल। बाकी यहाँ पे चूज वॉलपेपर पे आते हैं तो एक ही वॉलपेपर मिलता है, बाकी आप अपना है जो डिफरेंट वॉलपेपर यूज कर सकते हो, जो भी आपको जो पसंद है वो चीज़ आप यहाँ पे निकाल के। और यहाँ पे कुछ आपको फॉन्ट्स के ऑप्शन मिल जाते हैं, कुछ यहाँ पे आइकन्स वगैरह चेंज करने के ऑप्शन मिल जाते हैं। लॉक स्क्रीन के अंदर आपको यहाँ पे वही बेसिक से ऑप्शंस मिलते हैं। और हाँ, यहाँ पे आपको मिलता है वेदर प्रोवाइडर, जो कि गूगल या ओमनी वगैरह सेट कर सकते हो। तो कुछ एक्स्ट्रा ऑप्शंस वगैरह भी दिए गए हैं। डबल टैप टू स्लीप का ऑप्शन भी आपको मिलता है और यहाँ पे शेड्यूल भी रख सकते हो अपने ए और डी को। काफ़ी अच्छे ऑप्शन यहाँ पे भी आपको मिल जाते हैं। डिस्प्ले के अंदर ऑटो ब्राइटनेस आपका वर्किंग है, टाइम आउट आपको मिलता है। डार्क मोड के अंदर प्योर ब्लैक तो नहीं दिया गया, लेकिन हाँ वॉलपेपर डिम का एक ऑप्शन मिलता है। जैसे आप डार्क मोड ऑन करते हो और यहाँ पे वॉलपेपर को डिम कर दोगे तो आप देखते हो पूरा का पूरा ब्लैक हो गया, क्योंकि मैंने बहुत ज़्यादा डिम कर दिया था। अब यहाँ पे देखो ये कम आपको देखने को मिलता है, अगर मैं यहाँ पे और कर दूँ तो और कम रहता है, और इसे अगर मैं फुल्ली ऑफ कर दूँ तो नॉर्मल जैसा रहता है उस तरीके से यहाँ पे हो जाता है। तो ये ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाता है जो कि डार्क मोड के अंदर नजर आता है। बाकी थीमिंग के सेटिंग दिया गया है, जहाँ पे आप थोड़ा बहुत जो मोनिटर वाले थीमिंग फीचर्स है उसके बेनिफिट ले सकते हो। नाइट लाइट वगैरह आपको ऑप्शन मिल जाता है, disable V R R smooth display, और यहाँ पे रिफ्रेश सेट, यहाँ पे इसका सेचुरेशन और इंक्रीज टच रिस्पॉन्स का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलता है, जो कि काम करता है। बाकी यहाँ पे आपको मोड्स का ऑप्शन मिल जाता है, जो कि आप बेड टाइम वगैरह सेट कर सकते हो, और do not disturb वगैरह, ताकि कॉलिंग वगैरह और मैसेज वगैरह से डिस्टर्बेंस ना हो स्पेशल टाइम पीरियड पे। और कुछ डिस्प्ले के एक्स्ट्रा सेटिंग भी आपको यहाँ पे मिल जाते हैं, जो कि आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। उसके हिसाब से ये अपना है ऑटो एक्टिवेट हो जाएगा जब भी आप इसको टाइमिंग पे रखोगे। साउंड प्रोफाइल के अंदर आपको ज़्यादा कुछ नहीं दिया गया है। एन एफ सी साउंड है, क्लियर स्पीकर वगैरह का ऑप्शन आपको मिल जाता है, रिंगटोन के वाइब्रेट के पैटर्न आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। यहाँ पे बाकी अदर ऑप्शंस भी आपको देखने को मिल जाता है। नोटिफिकेशन के अंदर नोटिफिकेशन हिस्ट्री जो कि बेसिक फीचर्स है, लेकिन यहाँ पे नोटिफिकेशन कूल डाउन का भी एक ऑप्शन मिल जाता है, जो कि मोस्टली आज के टाइम पे सभी रोम में ऐड हो रहा है। तो इसका बेनिफिट क्या है कि जब भी आपको बहुत ज़्यादा नोटिफिकेशन आते हैं बैक टू बैक, तो ये वॉल्यूम को डाउन कर देता है ताकि नोटिफिकेशन से डिस्टर्ब ना हो। लेकिन उसी टाइम में अगर आपका अलार्म हो या फिर कॉलिंग हो तो वो आपका फुल रहता है, उस पर इफेक्ट नहीं डालता। तो ये अच्छा ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलता है। ऐप्स के अंदर यहाँ पे ज़्यादा कुछ नहीं दिया गया है, वही सारे कॉमन से बेसिक से ऑप्शंस हैं। बाकी यहाँ पे और कुछ ज़्यादा देखने को नहीं मिलता, क्योंकि यहाँ पे जो कस्टमाइजेशन है वो काफ़ी हद तक सिंपल रखा गया है, लाइट वेट रखा गया है, और उसकी वजह से आपको स्मूथनेस वगैरह जो ना यहाँ पे काफ़ी अच्छा है जो मिल जाता है, जो कि आपको पसंद आएगा। लेकिन यहाँ पे इसे इतना ज़्यादा सिंपल किया गया है जिसकी वजह से मे भी कुछ लोग इसे इग्नोर करना चाहेंगे या फिर रूट करके बाकी एक्स्ट्रा चीज़ें ऐड करना चाहेंगे। जैसे कि यहाँ पे कैमरा भी अगर डिफ़ॉल्ट वाला रहता है, मी वाई लाइका वगैरह कैमरा, तो बेटर होता, लोगों को पसंद आता, लेकिन वो यहाँ पे मिसिंग देखने को हमें मिल जाता है। दूसरी अगर हम चीज़ें की बात करें जैसे कि परफॉर्मेंस वगैरह, तो वहाँ पे कुछ चीज़ें आपको लगेगी ये एक्स्ट्रा होना चाहिए था, मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे कि सेटअप कंप्लीट करने के बाद आपको सिस्टम डिफ़ॉल्ट इतने ही एप्लीकेशन देखने को मिल जाते हैं और फोटो स्टोरेज यहाँ पे अनलॉक नहीं देखने को मिलता। तो ये चीज़ आपको मिसिंग फील होती है Custom rom के अंदर, जो कि मोस्टली होना चाहिए। दूसरे यहाँ पे कैमरा वगैरह तो आपका काम करता है, बट वहीं पे आपको जीकेम वगैरह यूज करना पड़ेगा। साथ ही साथ यहाँ पे फ्लैश लाइट के अंदर एक और बेनिफिट आपको मिल जाता है कि आप इसके जो परसेंटेज को सिलेक्ट कर सकते हो कितना आपको ब्राइट रखना है कितना नहीं, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। तो ये चीज़ें यहाँ पे आपको जो सही तरीके से काम करते हुए मिल जाती है। तो ये भी एक नया ऑप्शन यहाँ पे ऐड करा गया है। अनटू स्कोर नॉर्मल तरीके से आप देख सकते हो और यहाँ पे हीटिंग काफ़ी ज़्यादा गया था जब मैंने इसे भाई फ्लैश करने के बाद हैंड टू हैंड चेक किया था तब। लेकिन यहाँ पे थोड़ा मैं इसे कूल डाउन करता हूँ, कूल डाउन के बाद जब मैं इसे चेक करता हूँ तो रिजल्ट काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन आ जाते हैं, जो कि आप देख सकते हो। और ऐसा रिजल्ट बहुत कम ही देखने को मिलता है। साथ साथ वहीं पे आप देखो हमारा जो सी पी यू थ्रोटल है वो चार लाख छब्बीस हज़ार मैक्स और मिनिमम यहाँ पे तीन लाख चौरासी हज़ार है, नाइन्टी वन का परसेंटेज है। और ये भी काफ़ी ज़्यादा काबिल तारीफ में कहूँगा कि स्कोर यहाँ पे दिखाई देता है हमें, जो कि नॉर्मली बहुत कम ही ऐसा देखने को मिलता है। हाँ, इसके आसपास रहता है लेकिन इसके जैसा देखने को नहीं मिलता। यहाँ पे आपका डिवाइस सर्टिफाइड रहता है तो दिक्कत की बात नहीं है, बट यहाँ पे वही स्ट्रॉन्ग वाला फील रहता है और बाकी बेसिक आपके पास रहते हैं। गेमिंग के अंदर सिर्फ और सिर्फ आपको एक्सट्रीम प्लस देखने को मिलता है, तो यहाँ पे अल्ट्रा एक्सट्रीम भी अनलॉक नहीं किया गया क्योंकि काफ़ी हद तक सिंपल रखा गया है, जैसे कि लीनेज वगैरह रहते हैं ना, ज़्यादा कस्टमाइजेशन नहीं मिलता है, सेम उसी तरीके से यहाँ पे भी आपको देखने को मिलता है, जिसकी वजह से आपको यहाँ पे बेनिफिट मिल जाता है स्मूथनेस के अंदर, बैटरी के अंदर और परफॉर्मेंस के अंदर, जो कि काफ़ी अच्छा है और आपको पसंद भी आएगा। और थोड़ा बहुत चार्जिंग टेस्ट किया था, जैसे कि देखो नाइन मिनट में फोर्टीन परसेंट, एट मिनट में सेवनटीन परसेंट, तो ये टोटल यहाँ पे चार्जिंग स्पीड निकल के आती है। तो रोम तो भाई मुझे रियल में पसंद आया है, काफ़ी हद तक सही लगा है, सारी चीज़ें अच्छे तरीके से काम कर रहा है, स्मूथनेस भी काफ़ी बेहतरीन है। बस दिक्कत की बात यही है कि जो एक्स्ट्रा फीचर्स आप चाहते हो ना, वो चीज़ यहाँ पे मिसिंग देखने को मिलती है। और रही बात डालना कैसे, कि इसका डालने का तरीका थोड़ा सा डिफरेंट है, तो चलिए वो भी देख लेते हैं, मैं आपको बता देता हूँ कैसे इंस्टॉल करना है। तो सबसे पहले आपको अपने इंपॉर्टेंट डेटा का बैकअप कर लेना है और अपने फोन को स्विच ऑफ कर देना है। स्विच ऑफ हो जाने के बाद power button and volume down को लॉन्ग प्रेस करना है, जिससे आपका फोन है जो फास्टबूट लोगों पे शो होगा। जैसे ही शो होता है आपको अपने पीसी से कनेक्ट करना है और आप सारा काम पीसी पे करना है। यहाँ पे मैंने प्लेटफॉर्म टूल के अंदर फाइलें रख रखी है, मैंने पूरा फोल्डर प्लेटफॉर्म टूल के अंदर ही घुसा रखा है, तो कंफ्यूज मत होना कितने सारे फाइलें दिखाई दे रही है। बस हाँ, जो भी आप फाइल डाउनलोड करके जो भी रिक्वायर्ड है वो सारे प्लेटफॉर्म टूल के अंदर रखना और सीएमडी को ऑन कर लेना। यहाँ पे मैंने सीएमडी को ऑन कर लिया है। अब सबसे पहले हम यहाँ पे रिकवरी फ्लैश करेंगे। तो रिकवरी फ्लैश करने का कमांड है फास्टबूट फ्लैश रिकवरी, और ये हमारा रिकवरी है जिसे मैंने रीनेम कर रखा है ताकि पहचान सकूँ, और उसके बाद इंटर पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही रिकवरी फ्लैश हो जाता है आपको अब इसे रिबूट करके रिकवरी में स्विच करना है। तो उसका कमांड है फास्टबूट रिबूट और रिकवरी। इंटर प्रेस करते हैं आपका फ़ोन रिकवरी में ऑन होगा। और यहाँ पे रिकवरी बिल्कुल ही डिफरेंट है, जैसा कि आपने वन प्लस के डिवाइस में देखा है ना, फास्टफूड लोगो वगैरह सेम उसी तरीके से यहाँ पे अपेयर होता है। और मेरे फ़ोन में ये प्रॉब्लम कर रहा था बूट होने में फर्स्ट टाइम काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें हुई है। तो यहाँ पे जो डिफ़ॉल्ट रिकवरी दिया गया ना, इसका यूज ना करके मैंने डीफिस्ट का रिकवरी यूज़ करके रोम को फ्लैश किया था, उसके बाद मेरा फ़ोन बूट हुआ है। तो अगर आपके साथ भी दिक्कत आता है इस रिकवरी के साथ तो आप डिफिस्ट का रिकवरी यूज कर लेना। जैसे कि मैंने अभी फ्लैश किया सेम उसी तरीके से बस फाइल को आपको चेंज कर लेना है। अब देख सकते हो यहाँ पे पूरा का पूरा लुक और बिहेवियर जो यहाँ पे चेंज हो चुका है। तो यहाँ पे वॉल्यूम का यूज करते हुए हम इसे अप एंड डाउन करेंगे। तो सबसे पहले क्या काम करना रहता है, हमें फैक्ट्री डेटा वाइप करना रहता है। तो यहाँ पे मैं इसे वाइप कर दे रहा हूँ, जो कि यहाँ पे हो चुका है। अब यहाँ पे फिर से अप्लाई फ्रॉम ए पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पे आ चुका है। अब फिर से हम क्या करेंगे, अब यहाँ पे फाइल को फ्लैश करेंगे। तो उसके लिए A D B side load space और जो हमारा रोम है ये रहा, इसे ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे। आप हमेशा यहाँ पे जी एफ वाला वर्जन ही यूज करना, वनीला यूज मत करना, क्योंकि उसमें दिक्कत आई थी कि हमारा निक फ्लैश ही नहीं हो रहा था, बहुत ज़्यादा मैं परेशान हुआ हूँ, तो इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। अब यहाँ पे मैंने डाला, एंटर पे क्लिक कर दिया। अब ये फ्लैश चालू होगा और फ्लैशिंग में टाइम लगने वाला है। और बाकी अदर रोम में जो 47 में कंप्लीट होता था ना, ये 100% कंप्लीट करेगा। तो वेट करना, घबराना मत, इसे फ्लैश होने देना। यहाँ पे भाई रोम कम्प्लीटली फ्लैश हो चुका है। अब लास्ट में आपको पता है क्या करना है, वो है आपका फॉर्मेट और रिबूट करना है। तो यहाँ पे हम फिर से वॉल्यूम डाउन करते हुए जाएंगे वाइप पे, पावर बटन का यूज करते हुए इस तरीके से हम इसे फॉर्मेट कर देंगे, जो कि आप देख सकते हो वाइप कंप्लीट हो गया है। अब यहाँ पे सिस्टम रिबूट करेंगे। जैसे आप यहाँ पे रिबूट करोगे ना, इस तरीके से लिखा हुआ आएगा पॉपअप कि प्रेस एनी की, जो कि आप देख सकते हो। और ये जो सेम लुक है वन प्लस रियलमी वगैरह डिवाइस में आता है। तो यहाँ पे थोड़ा सा रिकवरी चेंज हुआ है, एक बार प्रेस किया, फिर से प्रेस किया यहाँ पे, तो अब यहाँ पे हमारा लोगो आएगा। और दिक्कत क्या हुआ था कि इस रिकवरी का यूज करते हुए मेरे साथ ये प्रॉब्लम आया था कि मेरा रोम है जो बूट ही नहीं कर रहा था, बस जो ये आपका लोगो है वो ब्लिंक करते जा रहा था, करते जा रहा था, ऑन नहीं हो रहा था। तब मैंने यहाँ पे इस रिकवरी का यूज करते हुए नहीं डीप फिस्ट के रिकवरी को डाला, उसकी हेल्प से मैंने इस रोम को फ्लैश किया। प्रोसेस सब कुछ सेम है, बस रिकवरी चेंज किया, उसके बाद ये रोम मेरे फ़ोन में इजीली बूट कर गया। तो मैं इसलिए एक्स्ट्रा स्टेप बता रहा हूँ डीप फिस्ट के बारे में कि अगर इस रिकवरी का यूज करते हुए आपका बूट ना करे तो उसका यूज कर लेना। ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. Please yes share कर देना, लाइक कर देना, जो भी ओपिनियन है बताना मुझे कमेंट करके।